गाइस, स्वागत है आपका VikasUniversity में। तो आज का हमारा प्रोग्राम रहेगा printing reverse number in C language, यानी कि अगर user one two three four enter करवाएं तो उसका रिजल्ट क्या आना चाहिए, उसका रिजल्ट आना चाहिए फोर थ्री टू वन। ठीक है, तो ये क्या हो गया, वन टू थ्री फोर का रिवर्स क्या हो गया, फोर थ्री टू वन। ठीक है, तो ये हम आज प्रोग्राम बनाएंगे जो हम C Language में बनाने वाले हैं। तो ये वाला जो प्रोग्राम है ये हम किसके थ्रू बनाने वाले हैं, यूजिंग लूप। ठीक है, लूप के थ्रू हम ये वाला प्रोग्राम बनाने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, एक हेडर फाइल लगा रहा हूँ, standard input output header file. और ये हेडर फाइल मैं इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि मैं नीचे दो फंक्शन का यूज करूंगा, प्रिंटफ और स्कैनएफ, जो कि प्री डिफाइंड है स्टैंडर्ड इनपुट हेडर फाइल में। ठीक है गाइस, और दूसरा मैं हेडर फाइल है वो मैं यूज करने वाला हूँ console input output header file. और ये हेडर फाइल मैंने इसलिए लगाई क्योंकि मैं दो फंक्शन नीचे यूज करूंगा, गेट करेक्टर और क्लियर स्क्रीन, जो कि पहले ही प्री डिफाइंड है किसमें, console input output header file में। अब यहाँ पे मैं एक मेन फंक्शन यूज कर रहा हूँ जो कि क्या करेगा, नल रिटर्न करवाएगा। ठीक है गाइस, और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, अब यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस के अंदर मेरा पूरा प्रोग्राम बनेगा। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, तीन वेरिएबल लूंगा इंटीजर टाइप के। तो सबसे पहले मैं एक ले लेता हूँ नंबर, जो कि यूजर से मैं एंटर करवाऊंगा, और मैं रिवर्स ले लेता हूँ। एक मैंने रिवर्स ले लिया, इसको मैंने इनिशियलाइज कर दिया जीरो। और ये मैंने क्यों किया ये मैं आपको अभी बताऊंगा। अब मैं एक और ले लेता हूँ, राइट डिजिट ले लेता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि मैं तीन वेरिएबल लेना चाहता हूँ। ये मैंने तीन नंबर ले लिए, कौन कौन से, नंबर, रिवर्स और राइट डिजिट। और रिवर्स को मैंने जीरो इनिशियलाइज पहले ही कर दिया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे अब मैं क्या कर रहा हूँ, यूजर से एंटर करवाऊंगा एक नंबर जो कि मैं रिवर्स करूंगा फिर, जैसे कि एंटर the enter number, ठीक है। और ये मैं न्यू लाइन भी कर देता हूँ इसको, न्यू लाइन, और ये मैंने लगा दिया सेमीकॉलन। और यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, स्कैनएफ, स्कैनएफ, स्कैनएफ में मैं क्या कर रहा हूँ, जो यूजर ने एंटर करवाया है नंबर वो कौन सा होगा, ये वाला। ठीक है, इंटीजर, ये किसका है, इंटीजर का। तो इंटीजर के लिए हम क्या लगाते हैं, परसेंटेज डी, और इसको मैं एड्रेस किसका दूंगा, नंबर का। ठीक है, यहाँ तक समझिए। ठीक है, जो यूजर नंबर करवाएगा एंटर वो होगा इंटीजर टाइप, और कहाँ पे स्टोर होगी वैल्यू, वो स्टोर होगी किसका एड्रेस दिया हमने, नंबर का। कहाँ पे स्टोर होगी, इस वाले वेरिएबल में, जो कि किसका है, इंटीजर नंबर का। ठीक है, तो यहाँ तक हमारा क्लियर हो गया।
अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पे मैं लूप, मैंने क्या बताया था आपको स्टार्टिंग में, हम लूप के थ्रू ये वाला प्रोग्राम बनाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, वाइल लूप यूज करता हूँ, ठीक है। सबसे पहला लूप है लूप है हमारा। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, जो हमारा एंटर्ड नंबर है, जो यूजर एंटर करेगा नंबर, उसको मैं यहाँ पे लेने वाला हूँ। नंबर यहाँ पे मैं करता हूँ does not equal to zero, does not equal to zero. ये लूप कब तक रन करेगा, जब तक जो ये वाला यूजर के एंटर किया हुआ नंबर है, जब तक ये जीरो ना हो जाए तब तक ये वाला लूप रन करेगा, ठीक है। जैसे ही वो जीरो पहुंच जाता है वैसे ही क्या करेगा ये अपने यहाँ से, सपोज कीजिए ये वाला ये वाला मेरी लाइनिंग है जिसके अंदर मैंने कोड लिखा है, इसके अंदर वैसे ही वो यहाँ पे बाहर चला जाएगा, ठीक है। तब तक जब तक जीरो वैल्यू नहीं होती है तब तक वो यहाँ पे जो मेरी कोडिंग है वो एग्जीक्यूट होती रहेगी, ठीक है गाइस। तो अब मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, जो यूजर ने करवाया हुआ है एंटर नंबर, उसको मैं उसका मैं मॉडुलस लूंगा, ठीक है, दस से, ठीक है। सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, नंबर का डिवाइड करूंगा टेन से। सपोज कीजिए नंबर को मैं डिवाइड करूंगा टेन से और उसका जो मॉडुलस रहेगा, ठीक है, उसको मैं यहाँ पे एज ए आंसर लेने वाला हूँ, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ, सपोज कीजिए यूजर ने एंटर करवाया वन टू थ्री फोर और उसका मॉडुलस अगर लेना हो टेन से तो ये कितना आएगा, ये आएगा इसका आंसर फोर। तो इसका आंसर फोर कैसे आया, क्योंकि one two three point one four इसका आंसर रहेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो पॉइंट के साथ बाद की वैल्यू है वो यहाँ पे एज ए आंसर आएगी, ठीक है, क्योंकि ये डिवाइड नहीं हुआ है। अगर यहाँ पे डिवाइड होता, सपोज कीजिए ये डिवाइड है, अगर ये डिवाइड है तो इसका आंसर क्या होता, इसका आंसर होता वन टू थ्री, ठीक है। बट ये में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे मॉडुलस ले रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, इसका क्या आंसर लेंगे, फोर, ठीक है। तो मॉडुलस क्या कर रहा है हमारा, हम हिंदी में बोलें तो शेष भाग, शेष भाग हमको अगर लेना हो किसी नंबर का तो हम उसमें मॉडुलस का यूज करेंगे, ठीक है। ये मैंने सारा वीडियो ऑपरेटर का एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें मैंने सारे अपने अर्थमेटिक ऑपरेटर जो है, ठीक है, वो सारे बताए हुए हैं। अर्थमेटिक ऑपरेटर है, जितने भी ऑपरेटर्स हैं, ठीक है, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सभी ऑपरेटर्स के बारे में मैंने वीडियोस बनाए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। मैं अपने आई बटन में भी उनका लिंक दे दूंगा ऑपरेटर्स का, आप जाके वहां पे चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने नहीं पता आपको, अगर आपने सीखना हो तो आप जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर मैंने आपको बता दिया यहाँ इस प्रोग्राम के लिए कि यहाँ पे इसका आंसर कितना आएगा, फिर चार आएगा, क्योंकि यहाँ पे हम क्या लेंगे, जो उसका मॉडुलस था, जो उसका शेष भाग था, उसको एज अ आंसर हम यहाँ पे लेंगे, ठीक है गाइस। अब देखिए यहाँ पे मैंने इसको मॉडुलस तो कर दिया, इसका शेष भाग मैंने ले लिया, जो नंबर किसने किया था, यूजर ने एंटर करवाया था, उसका शेष भाग तो मैंने ले लिया, बट इसको मैं स्टोर कहाँ पे करूंगा, तो इसको गाइज हम कहाँ पे स्टोर करने वाले हैं, इसको हम स्टोर करने वाले हैं इस जो ये वाला मैंने लिया है ना गाइस वेरिएबल, इस वेरिएबल में मैं इसको लेने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको एज ए आंसर लेने वाला हूँ, ठीक है। क्लियर, यहाँ तक क्लियर हो गया। जो ये फोर है अब ये कहाँ पे स्टोर हो रहा है, राइट डिजिट में, क्लियर। तभी मैंने ये वाला वेरिएबल यहाँ पे लिया था। एक हमारी लाइन कंप्लीट होगी। अब दूसरा क्या है, दूसरा यहाँ पे देखिएगा आप, अब मैं क्या करूंगा, रिवर्स, रिवर्स जो है मेरा ये वाला वेरिएबल, इसमें मेरी क्या है, जीरो है वैल्यू, मतलब कि रिवर्स यहाँ पे जीरो हुआ, उसके साथ इनटू करवाऊंगा किसका, टेन का, ठीक है गाइस। टेन का मैंने इनटू करवाया, तो यहाँ पे इस टाइम रिवर्स की वैल्यू कितनी है, जीरो, तो जीरो इंटू टेन मतलब जीरो ही रहेगा, ठीक है, कोई चेंजेस नहीं। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इसको ब्रैकेट में ले रहा हूँ, क्योंकि मैं अभी यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, अभी मैं देखिए अब मैं इसमें प्लस करने वाला हूँ, क्या ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैं प्लस करने वाला हूँ ये वाले जो यहाँ पे वैल्यू आएगी उसको मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे प्लस करने वाला हूँ। ये देखिए अब क्या हो गया, रिवर्स कितना है यहाँ पे, first time zero, zero into ten zero, zero plus right digit में कितनी वैल्यू पड़ी हुई है, ये वाली फोर, तो यहाँ पे मेरे पास कितनी वैल्यू आएगी, फोर, ठीक है। तो और इसको ही मैं कहाँ पे स्टोर करूंगा, इसको मैं स्टोर करूंगा रिवर्स में, ठीक है। रिवर्स में मैं क्यों स्टोर कर रहा हूं, अब नेक्स्ट टाइम रिवर्स में कौन सी वैल्यू होगी, अगर नेक्स्ट टाइम जो लूप चलेगा उसमें रिवर्स में कितनी वैल्यू होगी, फोर, ठीक है। ये मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करता हूं, पहले नेक्स्ट लिख लेते हैं हम। अब यहाँ पे मैं तीसरा लाइन में क्या करने वाला हूँ, सिंपल डिवाइड करने वाला हूँ टेन से इसको, जो भी हमारा नंबर आएगा उसको मैं क्या करूंगा, टेन से डिवाइड कर लूंगा, ठीक है। और जो टेन से डिवाइड होकर जो मेरे पास वैल्यू आएगी उसको मैं स्टोर करने वाला हूँ कहाँ पे, नंबर में ही, ठीक है, क्योंकि जब नेक्स्ट टाइम जो मेरे पास वैल्यू आएगी वो मैं नंबर वाली वैल्यू यहाँ पे यूज करूंगा, ठीक है। ये मेरा पूरा लूप बन गया, बस ये तीन लाइन की मेरी लूपिंग थी, ये देखिए, ठीक है। बस अब मैं क्या करता हूँ आगे, मैं जो मेरा रिजल्ट है अब वो किस में स्टोर है, रिवर्स में स्टोर है, तो मैं प्रिंट किसको करूंगा, इस चीज को करूंगा, रिवर्स को, ठीक है। तो मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, प्रिंट एफ, प्रिंट एफ में मैं क्या कर रहा हूँ, reversed number is reversed number is, ये होगी मेरी वैल्यू किसमें, इंटीजर में, ठीक है। और न्यू लाइन में दे देता हूँ यहाँ पे, और किस में स्टोर है मेरा रिजल्ट, रिवर्स में। तो मैंने यहाँ पे क्या ले लिया, रिवर्स को एज ए आंसर मैंने यहाँ पे ले लिया, ठीक है। और मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, गेट करेक्टर एक मेरा फंक्शन है उसको मैं यूज कर रहा हूँ ताकि मेरी रिजल्ट स्क्रीन होल्ड रहे, ठीक है। रिजल्ट स्क्रीन को होल्ड करने के लिए मैं कौन सा फंक्शन यूज करता हूँ, गेट करेक्टर, ठीक है। होल्ड the result screen. और यहाँ पे मैं एक और ले लेता हूँ C L R S C R, clear screen function ही मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। ये दोनों फंक्शन कंसोल इनपुट आउटपुट में आउटपुट में मेरे प्रीडिफाइंड है। ये कौन सा है, क्लियर स्क्रीन, ठीक है। इससे क्या हो जाता है, मेरा जो रिजल्ट स्क्रीन है वो एकदम क्लियर हो जाती है, ठीक है। ये हमारा सिंपल सा प्रोग्राम था किसके लिए, रिवर्स नंबर करने के लिए। अभी हम कंपाइल करके एक बार चेक कर लेते हैं कि कोई इसमें एरर या वार्निंग तो नहीं है। कोई वार्निंग नहीं है, कोई एरर नहीं है। तो एक बार रन करके भी देख लेते हैं कि आउटपुट सही आ रही है या नहीं आ रही है। यहाँ हम एंटर करते हैं number one two three four करके देखते हैं, one two three four four three two one, ठीक है गाइज, आंसर ठीक आ रहा है। एक बार फिर से चेक करके देखते हैं। यहाँ मैं वन टू टू वन करके देखता हूँ, क्या आ गया वन टू टू वन, क्योंकि आप इसका रिवर्स करेंगे देखिए वन टू टू वन ही आ रहा है, ठीक है। एक बार और कर लूँ मैं, four six seven four five six seven seven six five four, ठीक है। हमारा प्रोग्राम बिल्कुल सही से रन कर रहा है, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ी इसकी एक्सप्लेनेशन कर देता हूँ लूपिंग की कि ऐसे कैसे काम कर रहा है। सपोज कीजिए हमने कौन सा लिया था, यही वाला नंबर ले लीजिए। हमने यहाँ पे यूजर ने जो एंटर करवाया नंबर, यूजर ने कितना करवाया number enter, one two three four, ये यूजर ने एंटर करवाया number one two three four, और नंबर में यहाँ पे कितना स्टोर हुआ, वन टू थ्री फोर, ठीक है। नंबर में कितनी वैल्यू आ गई हमारी, वन टू थ्री फोर। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे कितना आ गया वन टू थ्री फोर, जो कि जीरो के बराबर नहीं है, तो मतलब लूप में यहाँ पे एंटर करेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो नंबर था वन टू थ्री फोर, उसका मोड लिया हमने टेन से, तो ये मैंने पहले ही कर रखा है, ये देखिए मोड ले लिया, तो ये कितना इसका आंसर आया, इसका आंसर आया फोर, ठीक है। तो फोर कहाँ पे स्टोर हुआ हमारा, राइट डिजिट में। क्लियर, यहाँ तक बात क्लियर है। अब देखिए अब दूसरा क्या होगा, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, यहाँ पे मैंने क्या किया, रिवर्स में इस टाइम पहले मैंने इनिशियलाइज कितनी की है वैल्यू जीरो, तो यहाँ पे देखिए टेन इंटू जीरो मतलब zero, zero plus right digit, right digit में कितनी वैल्यू पड़ी है हमारी फोर, तो जीरो प्लस फोर, तो यहाँ पे रिवर्स में इस टाइम कितनी वैल्यू स्टोर हुई हमारी फोर, ठीक है।
तो कितनी वैल्यू फोर हुई हमारी। यहाँ पे राइट डिजिट में भी इस टाइम फोर पड़ा है और रिवर्स में भी किस, कितना पड़ा है इस टाइम, फोर पड़ा है हमारे पास। ठीक है गाइज, अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, यहाँ देखिए नंबर हमारे पास कितना इस time one two three four, ठीक है, वन टू थ्री फोर को हमने डिवाइड किया टेन से, तो यहाँ पे इस टाइम कितना आंसर आया, इसका आंसर आया वन टू थ्री। ठीक है, तो यहाँ पे इस टाइम कितना आंसर आ गया, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या मेरा आंसर है वन टू थ्री। ठीक है गाइज, क्लियर होगी आपकी बात। तो नेक्स्ट टाइम मेरे पास यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा रिवर्स में, रिवर्स में मेरे पास कितना भी आया, यहाँ पे फोर आया, ठीक है, रिवर्स में फोर आया, तो यहाँ पे वन टू थ्री मेरा यहाँ पे आ गया। अब देखिए, अब फिर से लूप चलेगा, one two three, one two three does not equal to zero, हाँ जी सही है, फिर से लूप में एंटर किया। अब देखिए यहाँ पे वन टू थ्री को अगर डिवाइड किया जाए, मॉडुलस लिया जाए टेन से, तो यहाँ पे कितना आएगा, मॉडुलस लिया जाए टेन से तो यहाँ पे कितनी आएगी, तो यहाँ पे आएगा वन टू पॉइंट थ्री। ठीक है, ये हमारा यहाँ पे आ गया। तो इस इसका मतलब क्या आया हमारे पास, एक्चुअल वैल्यू कितनी आई, यहाँ पे हमारे पास एक्चुअल वैल्यू आ गई थ्री। ठीक है गाइस, हो गया क्लियर। अब देखिए यहाँ पे अभी रिवर्स में हमारे पास कितनी वैल्यू है, अभी हमारे पास रिवर्स में फोर वैल्यू थी, तो फोर इंटू टेन कितना हो गया हमारे पास forty, forty plus right digit में जितनी वैल्यू है कितनी है थ्री, तो फोर्टी प्लस थ्री कितना हो गया हमारे पास फोर्टी थ्री। ठीक है, कितना हुआ यहाँ पे गाइज, यहाँ पे हो गया हमारे फोर्टी थ्री। ठीक है, तो यहाँ पे हम कितना लिखेंगे, तो यहाँ पे हमारे पास कितनी वैल्यू चली गई, यहाँ पे फोर को कट कर लो, यहाँ पे अभी हमारे पास कितनी वैल्यू आ गई रिवर्स में फोर्टी थ्री हमारे पास वैल्यू आ गई। ठीक है, तो अब फिर से जाओगे नंबर में, ठीक है, तो नंबर कितना था हमारे पास इस time one two three, one two three को डिवाइड करेंगे टेन से तो कितना हमारे पास आ गया रिजल्ट ट्वेल्व। ठीक है, ट्वेल्व रह गया यहाँ पे रिजल्ट। अब फिर से लूप चलेगा, twelve does not equal to zero, हाँ जी सही है, तो यहाँ पे चला गया नीचे। ठीक है, बारह का अब मॉडुलस लेंगे हम, ट्वेल्व का अगर मॉडुलस लिया जाए तो कितना आया इसका, इसका हमारे पास ये आया वन पॉइंट टू, वन बारह का कितना है वन पॉइंट टू, तो मतलब इसका मॉडुलस में रिजल्ट कितना है हमारा टू। ठीक है गाइस, क्लियर हो गया यहाँ तक। तो राइट डिजिट में इस टाइम हमारे पास कितनी वैल्यू पड़ी है, हमारी पड़ी है इस टाइम टू। ठीक है, तो अब हम चलेंगे रिवर्स की तरफ। रिवर्स में इस टाइम कितनी वैल्यू पड़ी है forty three, forty three into ten कितना हुआ ये हो गया हमारा फोर थर्टी, ठीक है। Four thirty plus four thirty plus plus right digit में जितनी वैल्यू, कितनी वैल्यू हमारी राइट डिजिट में, ये देखिए ये वाली पड़ी है टू, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल कितना हो गया four thirty two, four thirty two आ गया। तो रिवर्स में इस टाइम कितनी वैल्यू पड़ी है फोर थर्टी टू। तो यहाँ पे इसको हम कर देंगे क्लियर, क्योंकि यहाँ पे कितनी आ गई फोर थर्टी टू। अब देखिए फोर थर्टी, अब यहाँ पे नंबर आ गया, नंबर कितना था हमारा इस टाइम ट्वेल्व, ट्वेल्व को अब जब हम टेन से करेंगे तो डिवाइड, तो कितना आएगा टेन, ठीक है। एक रिजल्ट आ गया यहाँ पे, क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं इंटू टेन, तो इसका रिजल्ट कितना आएगा वन, ठीक है, क्योंकि मॉडुलस की वैल्यू हम यहाँ पे पॉइंट की वैल्यू यहाँ पे नहीं ले रहे हैं। तो यहाँ पे कितना है वन, तो वन कितना है जीरो से बड़ा है, मतलब कि does not equal to zero है, तो इसका मतलब यहाँ पे वन भी वन के अंदर लूप चलेगा, ठीक है गाइज। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या होगा, अगली बार नेक्स्ट टाइम यहाँ पे वन प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। जब नेक्स्ट टाइम ये वाला लूप चलेगा तो वन यहाँ पे प्रिंट हो रहा है। इस तरह से ये क्या कर रहा है, हमारा नंबर जो भी यहाँ पे नंबर पुट होगा उसको यहाँ पे इस ढंग से ये रिवर्स करता जाएगा, ठीक है। होप सो आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से ये प्रोग्राम रन किया गया है, ठीक है गाइज। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, पसंद आया हो, तो वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सबसे इम्पोर्टेंट VikasUniversity के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद आपका।